सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमित श्रीवास्तव और स्वागत करता हूं अपने चैनल के एक नए वीडियो में, जो कि Indian Train Simulator के एक नए वीडियो से रिलेटेड होने वाला है। और लेके मैं आ चुका हूं खुशखबरी आपके लिए, जो कि होने वाला है नया अपडेट जो कि आया था जून 2023 में। वो अपडेट लगभग अब सभी लोगों को मिलना शुरू हो गया है, यानी कि बहुत लोगों को वो अपडेट मिलने लगा है। बीटा अपडेट, अल्फ़ा अपडेट आने के बाद जो पब्लिक अपडेट था वो धीरे-धीरे सभी को मिलना शुरू हो गया है। जी हाँ, आपको सही सुनने को मिल रहा है, जो पब्लिक अपडेट था वो रिलीज हो चुका है और किसी-किसी के आईडी पे बहुत स्लोली स्लोली मीन्स जो वो अपना डेवलपर हैं वो धीरे-धीरे किसी न किसी के आईडी पे धीरे-धीरे जा रहा है वो अपडेट, और वो दे रहे हैं अपने तरफ से अपडेट। सभी को एक साथ ना दे के किसी किसी के आईडी पे वो अपडेट जा रहा है पब्लिक अपडेट, और एक साथ सभी को नहीं भेज रहे हैं, क्योंकि एक साथ अगर भेज देंगे तो शायद उनके सर्वर पे प्रॉब्लम आ सकती है, इसलिए वो धीरे-धीरे सभी को दे रहे हैं। तो उम्मीद है आप सभी को धीरे-धीरे कभी ना कभी वो अपडेट मिल जाएगा। और जैसा कि मेरे को कमेंट में भी आता है कि मेरे पास अपडेट आ चुका है, किसी के पास अपडेट नहीं आया है, तो कमेंट में जो कि आपका जो खुद का क्वेश्चन होता है कि कब आएगा अपडेट, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अपडेट आ चुका है, पब्लिक अपडेट आ चुका है और वो सभी को धीरे-धीरे धीरे-धीरे मिलना शुरू हो जाएगा। इसी के साथ मैं आपको एक और अपडेट देना चाहता हूं इस वीडियो के थ्रू कि जो आपका अगर किसी के आईडी पे अपडेट नहीं आ रहा है और गूगल प्ले स्टोर पे जाने के बाद भी आपको अपडेट नहीं देखने को मिल रहा है, तो हो सकता है कि जो आपका फ़ोन है, जो आपका डिवाइस है, वो उस लायक ना हो, यानी कि उस गेम को, यानी कि Indian Train Simulator को चलाने के काबिल ना हो। क्योंकि ये जो अपडेट आया है ये अपडेट थोड़ा बड़ा है, थोड़ा ऐसा है कि जो कि अच्छे डिवाइस में ही चल सकता है, इसलिए आपका डिवाइस हो सकता है उस काबिल ना हो, इसलिए उसमें वो अपडेट ना दिया गया हो। साथ ही साथ जिसके में Indian Train Simulator चल रहा था कुछ दिन पहले, इस अपडेट के आने के पहले, उनके से, उनके आईडी में से भी इस गेम को हटा दिया गया है। साथ ही साथ उनको अपडेट मिलना भी अब बंद हो जाएगा और ये अपडेट जो है जून 2023 का, ये अपडेट भी उन्हें नहीं मिलेगा। कुछ दिन में हो सकता है उनका जो अभी अपडेट नहीं मिल रहा है, हो सकता है कुछ दिन में उनके गूगल प्ले स्टोर पे वो गेम भी दिखना बंद हो जाए। आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि बहुत से डिवाइस में जो कि दो जी बी रैम का डिवाइस था मेरे पास है, उसमें मैंने चेक किया तो उसमें इस गेम को नहीं दिखाया जा रहा है, यानी कि ना आप उस गेम को इंस्टॉल कर सकते हैं ना ही अपडेट कर सकते हैं। तो आपको छोटी सी स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैं दिखाता हूँ दो मोबाइल का, जो कि होने वाला है एक दो जी बी का मोबाइल और एक होने वाला है चार जी बी का मोबाइल। दोनों को मैं प्रूफ के साथ आपके सामने दिखाने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पे हम लेके आ चुके हैं दो जी बी का मोबाइल जो है, जिसमें दो जी बी रैम है। उस मोबाइल में हम प्ले स्टोर में सबसे पहले जाएंगे और वहाँ पे अपने गेम यानी कि Indian Train Simulator को सर्च करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा Indian train simulator Highbrow interactive है वो कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये डिवाइस उस गेम को चलाने के अब काबिल नहीं रहा। कुछ दिन पहले इस अपडेट के आने के पहले, या कह लीजिए कि उसके पहले वाले अपडेट के आने के पहले, ये गेम बड़े आराम से इसमें शो भी होता था और चलता भी था। लेकिन इस अपडेट के आने के बाद, या शायद मेरे को याद नहीं है कि इसके पहले वाले अपडेट के आने के बाद, ये गेम इसमें दिखना भी बंद हो गया है, यानी कि प्ले स्टोर में अब आपको शो भी नहीं होगा। तो अब हम आने वाले हैं ऐसे कि अब हम अपने जो बारह जी बी रैम वाला मोबाइल है उससे हम शेयर करेंगे इस मोबाइल पे, दो जी बी रैम वाले मोबाइल पे। फिर देखेंगे कि ये गेम उस जो ऐप का जो मैंने शेयर किया है लिंक, उसके थ्रू वो डाउनलोड होके चलता है या नहीं। तो गाइज हम आ चुके हैं उस मोबाइल में जिस मोबाइल में हम खेलते हैं Indian Train Simulator, और यहाँ से हम शेयर करेंगे व्हाट्सएप पे उस मोबाइल में जो कि है दो जी बी रैम का मोबाइल। उस मोबाइल में हम शेयर करेंगे अपने गेम को और देखते हैं उस लिंक के थ्रू हमें क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं शेयर वाले ऑप्शन पे और करते हैं व्हाट्सएप अपने मम्मी जी के मोबाइल पे, जो कि आप सामने की तरफ देख सकते हैं आ चुका है मम्मी जियो, क्योंकि मम्मी का माई जियो का सिम है। तो यहाँ पे आ चुके हैं सुमित अंकित श्रीवास्तव, जो कि हमने भेजा है। और क्लिक करने के बाद लिंक पे जो देखने को मिलता है वो देखने को मिलता है ये कि your device is not compatible with this version. और ये दो जी बी का मोबाइल है। दो जी बी रैम के मोबाइल को आप देख सकते हैं। मैं प्रूफ दिखा सकता हूं आपको कि ये दो जी बी रैम का मोबाइल है या नहीं। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं अबाउट वाले सेक्शन में, अबाउट फ़ोन में, और दिखाते हैं हम आपको ये दो जी बी रैम का मोबाइल है या नहीं। यहाँ पे आपको सामने को मिलता है देखने के लिए कि स्टोरेज जो है इसका बत्तीस है, तो बत्तीस में नॉर्मली दो जी बी रैम ही आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिवाइस स्टोरेज है दो बत्तीस जी बी और जो रैम है वो है दो G B. Redmi seven A को आप नेट पे सर्च करके देख सकते हैं दो जी बी रैम का मोबाइल है या नहीं। तो ये मैंने पहला प्रूफ दे दिया। अब मैं दूंगा आपको दूसरा प्रूफ जो कि होने वाला है चार जी बी रैम के मोबाइल के साथ। क्या हमें उस चार जी बी रैम वाले मोबाइल में Indian Train Simulator देखने को मिलेगा या नहीं, कमेंट करके आप ज़रूर अभी बताइए। मैं देखता हूँ आप गेस कर पाते हैं या नहीं। तो चलते हैं उस चार जी बी वाले मोबाइल में और देखते हैं कि ये गेम हमें देखने को मिलता है या नहीं। तो गाइज अभी हम आ चुके हैं चार जी बी रैम वाला मोबाइल लेके और यहाँ पे हम गूगल प्ले स्टोर में जाके सर्च करेंगे अपने गेम को जो कि है Indian Train Simulator. और इसको सर्च करते ही जो पहला ऑप्शन देखने को मिलता है Indian train simulator highbrow interactive. तो यहाँ पे आप इंस्टॉल भी कर सकते हैं इस गेम को और प्ले भी कर सकते हैं इस गेम को, क्योंकि ये है चार जी बी रैम का मोबाइल। और इससे पता चलता है कि चार जी बी रैम वाले मोबाइल जिनके पास भी हैं वो इस अभी गेम को खेल सकते हैं जब तक इससे कोई बड़ा अपडेट नहीं आता है। वैसे तो यही अपडेट अभी तक नहीं आया पब्लिक के लिए पूरी तरह से, क्योंकि कुछ ही लोगों को मिल पा रहा है, धीरे-धीरे मिल पा रहा है। तो जब तक ये पूरी तरह से नहीं आ जाता तब तक इसको आना तो नहीं है कहेंगे। तो एक तरह से मान लीजिए कि ये गेम को चला सकता है चार जी बी रैम का मोबाइल। अगर आपके पास चार जी बी रैम का मोबाइल है तो आप बड़े आराम से इस गेम को प्ले भी कर सकते हैं और साथ ही साथ अपडेट भी कर सकते हैं नए अपडेट को। आपको प्रूफ दिखाना बाकी रह गया है तो आप प्रूफ भी देख के जाइए कि ये चार जी बी रैम का मोबाइल है। तो दोबारा हम आ चुके हैं उसी मोबाइल के स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे और दिखाते हैं आपको इस मोबाइल का जो अबाउट फ़ोन में ऑप्शन आता है डिवाइस मेमोरी और रैम का, उसमें हम आ चुके हैं और देखने को मिलता है क्या कि ये है Redmi Note 7S और इसका जो रैम है वो है चार जी बी रैम। यानी कि इस वीडियो में आपको जो दिखाया गया है यही कि दो जी बी रैम के मोबाइल में आपका अब गेम नहीं चलेगा और चार जी बी रैम तक का जो मोबाइल है, जिसके पास मोबाइल है, उसको अभी तक गेम चलाने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। हो सकता है चार जी बी रैम वाले मोबाइल को जो मोबाइल रखे हैं, जो डिवाइस रखे हैं, उनको थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है लैग वगैरह का, या किसी किसी चीज़ में प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन ये गेम अभी चलेगा चार जी बी रैम वालों में भी।
उसके बाद जो अगला अपडेट आएगा उसमें शायद डिवाइस का जो प्रॉब्लम है वो चार जी बी रैम वाले में भी आना शुरू हो जाए। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो में दी गई अगर जानकारी आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसी तरह के वीडियो को देखते रहने के लिए जो बगल में बेल आइकन आएगा उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। उससे होगा ऐसा कि जब भी मैं अगली वीडियो डालूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच जाएगी। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनको भी इस जानकारी के लिए पता चल सके, इस जानकारी वो भी ले सकें। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।